DeshTV की सुर्खियों में देखते हैं आज की देश विदेश की चर्चित खबरें। 15 जुलाई की सुर्खियों में पहले स्थान में है 38 साल बाद थमेंगे रेल के पहिए। देश में 38 साल बाद फिर चक्का जाम के आसार नजर आ रहे हैं। रेलवे के सबसे बड़े चालक संघ ने रेलवे बोर्ड को निजीकरण बंद करने समेत अन्य मांगों को लेकर 15 से 17 जुलाई के बीच एक दिवसीय भूख हड़ताल और चक्का जाम करने की चेतावनी दी है। इसी कड़ी में आज सांकेतिक तौर पर देशव्यापी भूख हड़ताल रेल इंजन चालकों ने शुरू भी कर दिया है। हालांकि इंजन चालक भूख हड़ताल के दौरान रेलगाड़ियों का संचालन भी करेंगे, लेकिन अगर सरकार ने कोई हस्तक्षेप नहीं किया तो मंगलवार से देश भर में रेलगाड़ियों का चक्का जाम हो सकता है। वहीं रेलवे बोर्ड ने इस चेतावनी पर सख्त रुख अपनाया है और कर्मचारियों को किसी भी हड़ताल में शामिल न होने की चेतावनी भी दी है। आज के सुर्खियों में दूसरे स्थान में है चंद्रयान टू के लॉन्चिंग में आई बाधा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान यानी इसरो के महत्वाकांक्षी मिशन चंद्रयान टू की लॉन्चिंग तकनीकी वजहों से रुक गई है। अब बताया जा रहा है कि मिशन के लॉन्च की संशोधित तारीख अगले दस दिनों तक नहीं आएगी, क्योंकि ईंधन को खाली करने और G S L V M K three की जांच में समय लग सकता है। चंद्रयान टू का प्रक्षेपण के फाइनल काउंटडाउन शुरू होने से छप्पन मिनट चौबीस सेकेंड पहले इसे रोक दिया गया है। आज के सुर्खियों में तीसरे स्थान में है कर्नाटक विधानसभा में सरकार करेगी बहुमत साबित। भारतीय जनता पार्टी के विधायक आज कर्नाटक विधानसभा पहुंचे, जहां भाजपा नेता बी एस येदियुरप्पा ने आज विधानसभा में कांग्रेस जेडीएस सरकार के बहुमत साबित करने के लिए कर्नाटक के मुख्यमंत्री एच डी कुमारस्वामी से मांग की है। इधर कांग्रेस जेडीएस सरकार ने सदन के कई विधायकों के इस्तीफे के बाद संकट में पड़ गई है। कर्नाटक में बागी विधायकों को मनाने के लिए कांग्रेस जेडीएस गठबंधन के नेता हर संभव प्रयास कर रहे हैं। वहीं बागी विधायक इस्तीफा वापस न लेने पर अड़े हुए हैं। जेडीएस सूत्रों के मुताबिक कर्नाटक के मुख्यमंत्री कुमारस्वामी सोमवार को विधानसभा में बहुमत साबित कर सकते हैं। आज की सुर्खियों में चौथे स्थान पर है करतारपुर कॉरिडोर पर पाकिस्तान सहमत। भारत और पाकिस्तान के बीच हुए करतारपुर कॉरिडोर मुद्दे पर द्विपक्षीय वार्ता संपन्न हो चुकी है। इसमें कॉरिडोर पर जारी गतिरोध दूर करने की रणनीति पर विचार विमर्श किया गया। बैठक में भारत ने पाकिस्तान के सामने श्रद्धालुओं के लिए वीजा मुक्त यात्रा की मांग रखी। वहीं पाकिस्तान ने 80% मुद्दों पर दोनों देशों के बीच सहमति होने की बात कही है। बाकी मुद्दों को सुलझाने के लिए दोनों देशों के बीच एक और बैठक किए जाने पर जोर दिया गया है। आज की सुर्खियों में पांचवें स्थान पर है गरीब सवर्णों को आरक्षण के बाद मिलेगी उम्र में छूट। सामान्य वर्ग के गरीब सवर्णों को 10% आरक्षण देने के बाद अब अन्य पिछड़ा वर्ग की तरह अधिकतम आयु सीमा में भी छूट देने पर विचार किया जा रहा है। सूत्रों के मुताबिक केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने इस संबंध में कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग को पत्र लिखा है। उन्होंने पत्र में इस बात का जिक्र किया है कि अगर पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को आरक्षण के साथ उम्र का लाभ दिया जाए तो गरीब सवर्णों को भी सभी तरह का लाभ दिया जाना चाहिए।
आज की सुर्खियों में छठवें स्थान में है आसाराम को सुप्रीम कोर्ट से झटका। आसाराम बापू को सुप्रीम कोर्ट से एक बार फिर झटका लगा है। सूरत रेप केस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने आसाराम की जमानत याचिका खारिज कर दी है। सुनवाई के दौरान गुजरात सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को अपने दलील में अभी 10 गवाहों के बयान दर्ज होना बाकी बताया है, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने निचली अदालत को हाई कोर्ट की टिप्पणी से प्रभावित हुए बिना मामले का निपटारा करने निर्देशित किया है। उम्र कैद की सजा काट रहे आसाराम की सजा पर रोक लगाने की याचिका 26 मार्च 2019 को हाईकोर्ट ने खारिज कर दी थी। आज की सुर्खियों में सातवें स्थान में है ग्रेजुएट महिलाओं के लिए सरकारी नौकरी का सुनहरा मौका। बिहार सरकार ने जॉब की तलाश में भटकती ग्रेजुएट महिलाओं को रोजगार का सुनहरा अवसर देने का प्लान बना लिया है, जिसके लिए भर्तियाँ भी निकाली गई हैं। इसके तहत इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस के तहत लेडी सुपरवाइजर के पदों पर नियुक्तियाँ किया जाएगा, जिसमें 3034 पदों पर महिलाओं की भर्ती की जाएगी। इन पदों के लिए टेक्निकल डिग्री से वंचित महिलाएँ भी आवेदन कर रोजगार पा सकती हैं। आज के सुर्खियों में आठवें स्थान में है नेपाल और बांग्लादेश के बाढ़ का असर भारत पर। नेपाल और बांग्लादेश में बाढ़ और भूस्खलन से अब तक पैंसठ लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि 30 लोग घायल हैं। दोनों देशों में लाखों लोग अपना घर छोड़कर राहत शिविरों में शरण लेने को मजबूर हैं। भारी बारिश और बाढ़ से भारत भी पड़ोसी देश से परेशान है। दोनों देशों में लाखों लोग अपना घर छोड़कर राहत शिविरों में शरण लेने को मजबूर हैं। भारी बारिश और बाढ़ से भारत के पड़ोसी देश भी परेशान हैं। पड़ोसी देश का असर बिहार और असम में भी दिखाई दे रहा है, जहां भारी बारिश की वजह से नदी नाले उफान पर हैं। बाढ़ का अच्छा खासा असर जनजीवन पर भी पड़ा है। देश के विभिन्न इलाकों में भी बड़ी तादाद में मकान ध्वस्त हो गए हैं, सड़कें अवरुद्ध हैं और कई पुलों को भी क्षति पहुंची है। आज के सुर्खियों में नौवें स्थान पर है सलमान खान ने खास अंदाज में किया चैलेंज पूरा। सोशल मीडिया पर इन दिनों हैशटैग बॉटल कैप चैलेंज काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है, जिसके चलते जहां शुरुआत में अक्षय कुमार ने अपनी सुपर किक से बोतल का ढक्कन खोला, वहीं उसके बाद कई स्टार्स ने इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर पूरा भी किया। लेकिन सोशल मीडिया पर कुछ ऐसे वीडियो भी आए जो काफ़ी फनी थे। अब बॉलीवुड के भाईजान यानी सलमान खान ने भी इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया है और एक खास वीडियो शेयर भी किया है। हालांकि वीडियो में उन्होंने अक्षय कुमार की तरह किक तो नहीं मारी, लेकिन अपने फैंस को एक ज़रूरी मैसेज जरूर दिया है। आज की सुर्खियों में दसवें स्थान पर है इंग्लैंड बना पहली बार world cup champion. ICC world cup 2019 का समापन ऐतिहासिक लॉर्ड्स मैदान पर रोमांचक फाइनल मुकाबले के साथ हुआ, जिसमें न्यूजीलैंड के खिताब जीतने के सपने को चूर-चूर करते हुए इंग्लैंड ने सुपर ओवर में जीत हासिल कर पहली बार वर्ल्ड कप चैंपियन बनने का गौरव हासिल किया है। कीवी टीम लगातार दूसरी बार वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंची, लेकिन खिताब एक बार फिर उससे कुछ दूर ही रह गया। लॉर्ड्स मैदान पर वर्ल्ड कप नहीं जीत पाने की कसक केन विलियमसन की टीम को लंबे समय तक रहेगी। वर्ष 2015 के वर्ल्ड कप में फाइनल में भी न्यूजीलैंड को ऑस्ट्रेलिया से हारकर खिताब से वंचित होना पड़ा था।
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। Desh TV, we report, you decide.